सामने हिमालय पे आप देखिए आजकल कितनी सारी बर्फ वहाँ पर गिर रखी है।
ठंडो ऊंची धार कांटी मेरी ठंडी ठंडी।
<laughs> दादी की हंसी देखो यार। <laughs> हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Pramod Rawat और एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में एक नए शानदार Vlog के साथ। दोस्तों वो बिछड़न की घड़ी आ चुकी है जो हमारा नया सा पपी है मैं लेके आया था, मैं नहीं मम्मी लेके आई थी, तो मम्मी इसको अभी लेके जाने वाली है रुद्रप्रयाग। तो आज हमारा बिछड़न वाला दिन है, तो ये हमसे दूर जा रहा है एक बार फिर से, नहीं रहा होगा हमारी किस्मत में, इसीलिए मम्मी इसको लेके जा रही है। ये देखिए मम्मी तैयार भी हो चुकी है, तो लीजिए अपना कुत्ता लेके जाइए। तो यहाँ पर देखिए भोटू भी नाराज़ है, थोड़ा निराश है कि हमारा छोटा सा पप्पी चले गया है, क्योंकि भोटू को भी वो पसंद आ गया था। भोटू आजकल उसके साथ बहुत सारा खेल रहा था, पर कोई बात नहीं भोटू, अब हम दोनों खेलेंगे, ठीक है, नाराज़ ना हुआ ज़्यादा। दोस्तों मम्मी तो चले गई है घर से रोड की साइड, तो मुझे भी मम्मी ने एक काम दिया है। मेरे कंधे में आप देख सकते हैं एक बड़ा सा कट्टा आपको नजर आ रहा होगा, तो इस कट्टे में नींबू या माल्टे कुछ भी होंगे, मम्मी इसको भी मार्केट लेके जा रही है। मम्मी तो उठा नहीं पाएगी इतना बड़ा कट्टा, तो मम्मी ने बोला है इसको रोड तक भेज दे, मार्केट मुझे नहीं जाना है, सिर्फ रोड तक ही जाना है। और हमारे गाँव में पता नहीं रोड कब आती है, जब हम बुढ़े हो जाएंगे। दोस्तों कट्टा काफ़ी भारी हो गया, तो इसीलिए मैंने थोड़ा उसको यहाँ पर रख दिया। और यहाँ पर आ चुके हैं बल्ली चाचा भी, और मौसम आज थोड़ा ठंडा ठंडा है, तो बल्ली चाचा को एक नरेंद्र नेगी जी का एक सुंदर गाना याद आ रहा है। तो बल्ली चाचा वहाँ पर तो आप काले काले नजर आ रहे हैं, तो इस साइड आइए, तो हो जाए इस ठंडे ठंडे मौसम में एक ठंडो ठंडो गाना।
ठंडो रे ठंडो मेरा पाड़े की हवा ठंडी पानी ठंडो, हो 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 हो, आ हा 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 हा। ठंडो रे ठंडो मेरे पाड़े की हवा ठंडी पानी ठंडो, निसी गंगा जी को चलो ठंडो ठंडो, ऊंची धार कांटी मेरी ठंडी ठंडी। ठंडो रे ठंडो मेरा पड़े की हवा ठंडी पानी ठंडो, हो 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 हा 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 हा। धन्यवाद
धन्यवाद धन्यवाद। तो गाइज़ अभी हम रोड पे पहुंच चुके हैं, लेकिन यहाँ पर गाड़ी नहीं है। और जो हमारा पप्पी था वो देखो ठंड से कैसे ठिठुर गया है, इसको भी काफ़ी ठंडा हो गया होगा। और जो मैं कट्टा लेके आया हूँ ये कट्टा ये है। और यहाँ पर चाची भी मार्केट जा रही है, तो गाड़ी बुलाओ भाई, गाड़ी गुड़ी नहीं है यहाँ पे। तो सामने आप देख सकते हैं मम्मी लोग तो चले गए हैं पैदल ही मणि को, और मम्मी ने बोला तेरे आने की कोई आवश्यकता नहीं है, तो घर की ओर चले जा। तो चलिए मैं चलता हूँ अभी घर की ओर। और यहाँ पर हमारे सुरेंद्र भाई आते हुए, सुरेंद्र भाई कितने सुबह से आज?
हाँ,
छः बजे? इतने अंधेरे में कैसे कर लेते हो यार इतना काम?
भाजी करना तो है ही, करना तो पड़ेगा।
<laughs> करना तो पड़ेगा ही है। दोस्तों जो अभी आपने देखे वो सुरेंद्र भाई हैं और वो हमारे गांव में जो भारी सामान होता है वो खच्चरों के सहारे हमारे गांव में लेके आते हैं। और सुरेंद्र भाई के बारे में मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि वो नेपाल से हैं और नेपाल से वो बारह साल की उम्र में हमारे गढ़वाल में आ गए थे और तब से वो यहीं रहते हैं और जो उनका रैन बसेरा है वो खालियों गांव में होता है। तो अभी मैं घर पे पहुंच चुका हूं और आपको मैं यहाँ पर दिखाऊं तो पापा आज बिल्कुल पैक हो रखे हैं, इतना ज़्यादा ठंडा हो रहा है।
हेलो गाइस,
और पापा आज झाड़ी पे नहीं गए, क्या बात?
हाँ ठंड भी है।
अच्छा।
रोज रोज थकान लग जाती है रोज।
ठीक है ठीक।
बुढ़ा आदमी हूँ।
तो आज पापा की ड्यूटी लगी है खाना बनाने पे, तो क्या बन रहा है आज?
ये दाल चावल बन रहे हैं।
अच्छा।
और थोड़ा कद्दू की सब्जी बना देंगे इसके साथ में।
अच्छा, कद्दू की सब्जी भी बनेगी मतलब आज है?
जी जी जी।
ठीक है ठीक है। तब तो पापा बता रहे हैं आज कद्दू की सब्जी और दाल चावल बनेगा। और अभी अंदर आपको वीडियो क्लियर नजर नहीं आ रही क्योंकि मैं आपको हमेशा बताता रहता हूँ कि हम अंदर वाले कमरे में आजकल रह रहे हैं जहाँ के लिए हम वबरा बोलते हैं और यहाँ धुआं बहुत ही ज़्यादा होता है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा खाना बन के बिल्कुल रेडी है। और खाने में क्या है पापा पहले ही आपको बता चुके हैं, दाल है, चावल है, कद्दू की सब्जी और एक माल्टे का छोटा टुकड़ा है। तो यहाँ पर आप देखिए पापा ने शुरू भी कर दिया खाना और भाई साहब ने भी। तो चलिए जल्दी से मैं भी खाना खा लेता हूँ क्योंकि काफ़ी भूख लग चुकी है। तो अभी हमने खाना खा लिया है और खाने को पचाने के लिए थोड़ा cricket का आनंद लिया जाएगा, वो भी चौक पे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा स्टेडियम बिल्कुल तैयार है cricket खेलने के लिए और भाई साहब बिल्कुल तैयार हैं बैटिंग करने के लिए। और मैं थोड़ा आपको रूल बता दूं, अगर बैट्समैन से पीछे बॉल जाती है तब भी आउट माना जाएगा, पैर पे लगेगी तब भी आउट माना जाएगा। और जो चौक से बाहर जो आपको छोटे छोटे सगोड़ा यहाँ पर नजर आ रहे हैं, छोटे छोटे खेत, तो इसमें भी अगर बॉल जाती है तब भी आउट माना जाएगा। और मैं आपको सिर्फ बैटिंग दिखाने वाला हूँ क्योंकि मुझे एक ऐसा एंगल नहीं मिल पा रहा है जहाँ पर मैं बैटिंग और बॉलिंग आपको दोनों दिखा पाऊंगा। तो चलिए बातें आपसे होती रहेगी, अभी आपको मिलते हैं सीधे cricket के साथ।
वाइड है, वाइड है।
वाइड राड़ी यार कौन हुई? पूरे भीड़ जानी पे बता।
वाइड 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 भगवान से वाइड विंडो से वाइड मैं आउट सुन सुन ले।
भगवान भगवान कसम, भगवान कसम, भगवान कसम, भगवान ये भगवान कसम बोल याद नहीं।
चल भगवान से आउट सुन सुन यहाँ पर लगी बहुत पकड़ गए यहाँ पर यहाँ पर पकड़ गए।
ये भगवान कसम बॉल मुड़े ही सीधा चल राड़ी हो रही है। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं भाई साहब हमसे राड़ी कर रहे हैं। ओ, पैर उठा के चक्का तेज अड़ा हुआ। वाइट में ये चाहिए बॉल।
यहाँ पर लगी साला दर्शन यहाँ पर लगी साला तेरे पास साला तेरे लेवल लेवल
ओ
तेरा पंच तोड़ दूँगा मैं।
परफेक्ट डिफेंस। ओ तेज ना डावर।
ना।
ओ भगवान कसम तेज। तो गाइस यहाँ पर बॉल पकड़ने के चक्करों में बॉल से पहले चप्पल चले गए। इधर ला इधर। ओ भाई। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी संकरी गली है जिसको कि हम गेड़ाई बोलते हैं। इसको निकालते हैं निंजा टेक्निक Pramod Singh की। लो भाई साहब थोड़ा कैमरामैन बनो। इस चप्पल को भी यहीं पे रख देते हैं, नहीं तो ये चप्पल भी नीचे जा सकता है हमारा। ये पैर। तो भाई निंजा टेक्निक कुछ इस प्रकार से है कि पैरों से बॉल यहाँ पर उठाई है मैंने। तो चलिए चौक से बाहर चले गई है बॉल, तो मैं आउट करार दिया गया हूँ अंपायर के द्वारा। तो अभी भाई साहब को खिलाते हैं। तो मैच के बीच में थोड़ा अल्प विराम मैंने लिया है क्योंकि घर का काम भी करना ज़रूरी है। ये पानी मैं भी गौशाला पे लेके जाऊंगा। तो अभी मैं गौशाला पे आ चुका हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं हम सभी अपने मवेशियों को यहाँ पर पानी पिला रहे हैं, जिसमें कि हमारे हीरा मोती, लाली और छमक छल्लो है। रॉकी, तो ये है हमारे रॉकी महाराज, और रॉकी महाराज अकेले पड़ चुके हैं क्योंकि जो इनके मालिक साहब हैं अनुष्का और गणेश तो स्कूल जा रखे हैं, और चाचा और चाची आपने सुबह देखे होंगे वो मम्मी के साथ मार्केट जा रहे हैं। तो अभी यहाँ पर मैं आ ही गया हूँ तो आपको बता देते हैं जो इनकी छत बन रही थी वो कंप्लीट हो चुकी है, और कंप्लीट होने के बाद कैसे दिखती है आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कुछ इस प्रकार से पूरी छत यहाँ पर बन रखी है। ये देखिए, अब देखो क्या मस्त दिख रही है ना। परसों आपने देखा होगा पूरा दार व्यवस्थित कर रहे थे, उसके ऊपर करियो डाल रहे थे। तो अभी आप देखिए पूरी यहाँ पर छत बन चुकी है। और जो लास्ट परसों मैंने काम नहीं दिखाया था आपको, तो वो काम है ये वाला। ये ऊपर से आपको पूरे पत्थर नज़र आ रहे होंगे, जिसको कि हम गढ़वाली में धुरपू बोलते हैं। तो यहाँ पर पूरी छत जो है बन के बिल्कुल रेडी है। तो यही दिखाने के लिए मैं अभी यहाँ पर आया था। तो अभी मैं घर पे पहुँच चुका हूँ और आप यहाँ पर देखिए cricket यहाँ पर जारी है और संजय भाई भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। और यहाँ पर थोड़ा नियम में बदलाव आया है कि जो आउट का नियम हमने बोला था वो चौक से बाहर जाएगी तो आउट माना ही जाएगा, जैसे कि विनोद भाई साहब हो गए हैं। और जो बैट्समैन से पीछे जाने का था वो थोड़ा नियम चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं वहाँ पर स्टंप के रूप में वहाँ पर ना हमने वहाँ पर रख रखा है, तो उसी पे अभी आउट माना जाएगा। तो चलिए थोड़ा मैं भी cricket खेल लेता हूँ।
नहीं आता है।
पहली बॉल सम्मानजनक डिफेंस,
दूसरी गेंद बैक फुट पे खेली।
बॉल तो गाइस अभी cricket खेल के बड़ा मज़ा आया है और हमसे ज़्यादा जो मज़े कर रहा है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे भोटू महाराज हैं, आराम से धूप भी सेक रहे हैं और उनको धूप सेकते सेकते आज फिर से नींद आ गई है। और मौसम की मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं आसमान में बादल भी छाए हुए हैं और हल्की हल्की धूप भी देखने को मिल रही है। और सामने हिमालय पे आप देखिए आजकल कितनी सारी बर्फ़ वहाँ पर गिर रखी है। तो क्या ही खूबसूरत नज़ारा यहाँ से हमारी छत से नज़र आ रहा है। दोस्तों आज दिन जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है तो ठंडा भी उतना ही ज़्यादा हो रहा है। और इस ठंड में मैंने बनाई है अभी कड़क चाय, और ये कड़क चाय देंगे सबसे पहले पापा को। तो लीजिए भाई, ठंड में कड़क चाय का आनंद लीजिए आप भी।
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।
प्रणाम प्रणाम। ओह कचरन वाली नहीं मार दो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सुरेंद्र भाई सुबह से अभी तक लगे हैं। सुरेंद्र भाई थकान क्यों लगती है यार, कुछ तो बताओ, हमें भी नहीं लगेगी थकान। तो अभी आपने देखे सुरेंद्र भाई सुबह में जब मम्मी लोगों को रोड पे छोड़ने के बाद वापस घर आ रहा था तो उतनी सुबह से वो लगे थे और अभी शाम होने वाली है तो अभी वो काम कर ही रहे हैं। और अभी मैं कहाँ जा रहा हूँ मैं आपको बताना चाहूँगा। तो मम्मी अगस्तमुनि से वापस अभी घर आ रही, तो मम्मी के पास काफ़ी सामान है, तो मम्मी ने बोला मुझे लेना है आ जा। और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पर दादी भी आ गई है। दादी क्या <laughs> दादी की हंसी देखो यार। <laughs> क्या बना। <laughs> काफी टाइम के बाद मैं आपको दिखा पा रहा हूँ दादी की हंसी, क्योंकि दादी बहुत टाइम के बाद मुझे दिख रही है। वे की काख बेटी ना होना,
हाँ?
काख बेटी ना,
<laughs>
ओ ठीक ठीक। <laughs> ओ जाओ तब।
<laughs>
हाँ तो यहाँ पर देखिए दादी भी अभी घास लेके वापस आ चुकी है। तो चलिए मैं अभी आपको बता रहा था कि मम्मी वापस आ रही है अगस्तमुनि से और मम्मी के पास काफ़ी सामान है, तो मम्मी ने बोला वापस एक बार फिर से रोड पे आ जा। और यहाँ पर देखिए हमारी दीदी, क्या हाल चाल, क्या लेके आ रहे हो आज मार्केट से?
हेलो गाइस, ठीक है बस हमारे बच्चे का बर्थडे है ना कल, हाँ कार्तिक का केक केक आ रहा है आज।
हमारे भांजे का कल बर्थडे है तो, तो उसका केक है आ रहा है आज। तो अभी यहाँ पर आपने देखा कि दीदी यहाँ पर केक लेके आ रही है। तो अगला व्लॉग आपको मिलेगा कौन सा बर्थडे वाला। ये देखो भाई मार्केट वाले पहुंच चुके हैं सारे घर। है है कागज तोल दो।
आओ ना मैं मार मजा कर या मार मजा कर ले चाचे दुकान आंगने पा भुआ सर सर मात्र
है। तो यहाँ पर मम्मी अपने आप खाली खाली आई और मेरे को अभी बोल रही है कि जहाँ पर हमारे टेलर मास्टर चाचा जी की दुकान है तो वहाँ पर सामान रखा है। तो चलिए चलते हैं, क्या करना है, लाना तो पड़ेगा ही। ये देखो भाई यहाँ पर मम्मी ने बैग छोड़ रखा है, तो चलो फटक से इसको उठाते हैं और चलते हैं। तो लो भाई हमारी पीठ में एक बार फिर बैग लग चुका है और यहाँ पर देखिए सुरेंद्र भाई फिर एक बार फिर नीचे आ चुके हैं। और जो यहाँ पर रेता है इसी को आज सुबह से रेते और ईंट को यहाँ पर सुरेंद्र भाई लेके जा रहे हैं खच्चरों में। क्या बात ये उनले है सकेणु भी नहीं
घर में बोलू जाने के के ले या बाटा मसाज बोल मैं क्या कहा याद में तो था क्या मैं तो खुंदे।
हो। तो अभी मम्मी बता रही है कि इस बैग में बहुत सारा सामान मम्मी लेके आई है और मम्मी को भी याद नहीं है कि इसमें मम्मी ने क्या-क्या सामान रखा है। बस मैं आपको इतना बता दूं कि बहुत ही ज़्यादा ये भारी हो रहा है और अभी सिर्फ हम आधा किलोमीटर ही ऊपर आए हैं, डेढ़ किलोमीटर और हमें पैदल चलना पड़ेगा, तो वो भी इतने बड़े बैग के साथ। बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब होने वाली है और ऐसी हालत में मैं वीडियो नहीं बना पाऊँगा और आज की वीडियो काफ़ी बड़ी भी हो गई है, तो आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड, जय भारत, बाय बाय, टाटा।